हेलो दोस्तों आज मैं आपको दिल्ली की गौरी यूट्यूब चैनल के त्रू आग्रा फोर्ट हमाऊँ आग्रा का किला युनेस्को द्वारा घोशित विश्व धरोहर स्थल है जो भारत के उत्तर प्रदेश राजियें के आग्रा शेहर निस्थित है ताज मैल से ये लगबग धाई किलोमेटर दूर है भारत के मुगल समराग बाबर, हुमाईू, अकपर, जहांगीर, शहाजा और और औरेंग जेप यहीं रहा करते थे और यहीं से पूरे भारत में शाशन करते थे यहां राज्ये का सरवादिक खजाना संपत्ति वाटक साल थी यहां विदेशी राजदू, यात्री वा उच्पदस्थ लोगों का आना जाना लगा रहता था जिनोंने भारत के इतिहास को रचा अपने जीवन के अंतिम दिनों में शाशा को उसके पुद्र औरंगजेव ने इस ही किले में बंदी बना दिया था एक ऐसी सजा जो कि किले के महलों के विलासिता को देखते हुए उतनी कड़ी नहीं थी यहे भी कहा जाता है कि शाशा की मिर्तियू किले के मुसम्मन भुर्ज में ताज महल को देखते हुए हुई थी एक शाहिए कि ताज में चैनला दाढ् भंदा ग만mittel यहां भंदान indicated कि भंद कि एक尤 झाल झाल सामने आप जो देख रहे हैं ये गोल्ड टब है जहांगीर का बाट टब सलीम का ही नाम जहांगीर है जब सलीम छोटा बच्चा था तो इसी बाट टब में गुलाब जल से नहाता था यह सिंगल पीस में बना हुआ है इसमें कोई जोइन नहीं है इसमें तीन सीड़ी अंदर है और तीन सीड़ी बाहर है अब हम पहुच गए हैं जहांगीर बादशा की महल यह महल के अंदर रंग महल है यहां नाज गाने का प्रोग्राम होता था उपर रानिया बैठा करती थी इसे जरोखा बोलते हैं उसके उपर छथियां जो दिख रही हैं यहां राजा बैठते थे और यहां से फूल बरसाते थे जहांगीर को किताबे पढ़ने का बहुत शौक था यह सामने अलमारियां बनी हैं इनके अंदर किताबे सजाक कर रखी जाती थी किताबे उतारने के दिये लकड़ी की सीड़ी का प्रयोग किया जाता था किताबे जाता था आता हैं यहां जाता हैं आधो जाता हैं यहां एंग वर किताबे उताबे का रखी जाता हैं इनके बटाओा प्रहां आता हैं गड़ाश्लिचने का घव आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइख शेर और कमेंट